कक्षा ग्यारह के विद्यार्थी हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको अर्धवार्षिक परीक्षा Half yearly exam 2021-22 के लिए कक्षा ग्यारह भूगोल Geography का एक ऐसा पेपर बताने वाला हूं जो आपके इस बार अर्धवार्षिक परीक्षा Half yearly exam 2021-22 में आने वाला है। और ये पेपर आपके सभी जिलों के लिए महत्वपूर्ण है, तो सभी जिले के स्टूडेंट इस वीडियो को कंप्लीट देखें और इस पेपर को परीक्षा से पहले अच्छे से तैयार करें। और इस बार जो भूगोल का पेपर है उसको हल करने में आपको दो घंटे पैंतालीस मिनट का समय मिलने वाला है और भूगोल का जो पेपर है वो इस बार आपके चौंतीस नंबर का आने वाला है। तो पेपर को पूरा हल करने से पहले आपको जो परीक्षार्थियों के लिए जो सामान्य निर्देश दे रखे हैं ये निर्देश आपको जरूर पढ़ने हैं। अगर आपको भूगोल के पेपर में चौंतीस में से चौंतीस नंबर आपको पूरे लाने हैं तो ये पूरा पेपर आपको अच्छे से तैयार करना है। और यहाँ पर सबसे पहले आपको सेक्शन ए दे रखा है और सेक्शन ए में प्रश्न संख्या एक है आपके बहुवैकल्पिक प्रश्न यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इसमें जो ऑप्शन आपका राइट है वो आपको लिखना है। और यहाँ पर प्रश्न संख्या एक है, निम्नलिखित में से किस लक्षण को भौतिक लक्षण कहा जा सकता है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, पतन, मैदान, सड़क, जल उद्यान। तो जो आपका राइट आंसर है वो आपको कॉपी में लिखना है। और जो प्रश्न है वो आपके इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में है। और उसके बाद में प्रश्न संख्या दो है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या पृथ्वी की आयु को प्रदर्शित करती है? तो यहाँ पर भी चार ऑप्शन है, छियालीस लाख, छियालीस सौ करोड़ और तेरह पॉइंट सात अरब और तेरह पॉइंट सात खरब वर्ष। तो यहाँ पर जो ऑप्शन आपका राइट है वो आपको लिखना है। उसके बाद में प्रश्न संख्या तीन है, वायु राशियों के निर्माण के उद्गम क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? विषुवतीय वन, साइबेरिया का मैदान, हिमालय पर्वत और दक्कन पठार। तो जो ऑप्शन आपका राइट है वो लिखना है। उसके बाद में प्रश्न संख्या चार है, पृथ्वी अपसौर की स्थिति में कब होती है? अक्टूबर, जुलाई, सितंबर, जनवरी। तो जो भी आपका राइट आंसर है वो आपको लिखना है। प्रश्न संख्या पांच में निम्नलिखित में से कौन जैवमंडल में सम्मिलित है? केवल पौधे, केवल प्राणी और सभी जैव, सभी अजैव और सभी जीवित जीव। तो जो भी आपका राइट आंसर है वो आपको बताना है। उसके बाद में प्रश्न संख्या छह है, निम्नलिखित में से किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? तो यहाँ पर चार आपको दे रखे हैं, जो ऑप्शन आपका सही है वो लिखना है। और प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी में बहती है? सोन, यमुना, नर्मदा और लूनी। तो जो ऑप्शन आपका राइट है वो आपको लिखना है कॉपी के अंदर। और प्रश्न संख्या आठ है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी पंचनंद में शामिल नहीं है? रावी, चेनाब और सिंधु झेलम। उसके बाद में प्रश्न संख्या नौ है आपके, नंदा देवी जीवमंडल निश्चय निम्नलिखित में से किस प्रांत में स्थित है? बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और ओडिशा। और उसके बाद में प्रश्न संख्या दस है, निम्नलिखित में से कितने भारत के जीवमंडल निश्चय यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त हैं? एक, दो, दस और चार। तो जो आप ऑप्शन आपका राइट है वो लिखना है आपको।
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब आपका मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का सवाल हो, आपके हर क्वेश्चन हर डाउट का मिलेगा तुरंत सॉल्यूशन, वो भी सीधा आपके व्हाट्सअप पर। बस अपने फ़ोन में डाउटनट का 8400400400 व्हाट्सअप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की फ़ोटो खींचिए और उसे crop कीजिए और 5 second में उस क्वेश्चन का Video Solution आपको मिल जाएगा। क्लास 6 से 12 IIT, JEE, NEET, CBSE board और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubt को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन।
प्रश्न संख्या दो है, ओजोन गैस धरातल से कितनी ऊंचाई पर पाई जाती है? प्रश्न संख्या तीन है, धरातल पर वर्षण संबंधी क्रियाओं का संबंध वायुमंडल के किस तत्व से है? और प्रश्न संख्या चार है, अपवाह किसे कहते हैं? प्रश्न संख्या पांच है, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल आपको बताना है। प्रश्न संख्या छह है, हिमालय पर्वत पर उगने वाली प्राकृतिक वनस्पति का आपको प्रकार बताना है। उसके बाद में प्रश्न संख्या सात है, राजस्व भाग से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार भारत में कितने प्रतिशत भाग वन है? और प्रश्न संख्या आठ है, मृदा के प्रमुख घटकों का नाम। प्रश्न संख्या नौ है, भूगोल की दो प्रमुख शाखाएं हैं, एक भौतिक भूगोल और दूसरी भूगोल का आपको नाम बताना है। प्रश्न संख्या दस है, मृत जीवों पर निर्भर रहने वाले प्राणी हैं वो क्या कहलाते हैं? और प्रश्न नंबर ग्यारह, पारिस्थितिकी जो इकोलॉजी शब्द है उसका सर्वप्रथम प्रयोग है वो किस विद्वान ने किया, यह आपको लिखना है। उसके बाद में सेक्शन बी, और सेक्शन बी में प्रश्न संख्या बारह है आपके, भूकंपीय भूकंपीय तरंगे छाया क्षेत्र कैसे बनाती है, छाया क्षेत्र कैसे बनाती है। अथवा में प्रश्न है, साइबेरिया के मैदान में वार्षिक तापांतर सर्वाधिक होता है, क्यों होता है आपको बताना है। और प्रश्न संख्या तेरह, वायुमंडल की विभिन्न परतों के नाम बताइए, इनकी एक विशेषता आपको लिखनी है। और अथवा में प्रश्न है, वे कौन से कारक है जो पृथ्वी पर तापमान के वितरण को प्रभावित करते हैं। और प्रश्न संख्या चौदह है, ज्वार भाटा क्या है। और प्रश्न संख्या पंद्रह, उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन वर्ष भर हरे भरे क्यों दिखा दिखलाई देते हैं। और उसके बाद में सेक्शन C, सेक्शन C में प्रश्न नंबर सोलह है आपके, आग्नेय शैलें क्या हैं, आग्नेय शैलें के निर्माण की पद्धति और उनके लक्षण बताइए। अथवा में प्रश्न है, अवसादी शैलें क्या है, अवसादी शैल के निर्माण की पद्धति बताएं। उसके बाद में प्रश्न संख्या सत्रह है आपके, आयन मंडल का संक्षेप में वर्णन करें। और अथवा में प्रश्न है आपके, उपसौर और अपसौर को समझाना है। प्रश्न नंबर अठारह, अपकेंद्रीय अपवाह और अभिकेंद्रीय अपवाह में अंतर समझाइए।
और अथवा में प्रश्न है आपके डेल्टा और ज्वार नद मुख में अंतर बताइए। प्रश्न संख्या उन्नीस, भारत में प्राकृतिक वनस्पति के विभिन्न प्रकार और अथवा में प्रश्न है भारत की वन नीति के प्रमुख उद्देश्य बताइए। उसके बाद में सेक्शन डी, और सेक्शन डी में प्रश्न संख्या बीस है, भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। पहला है गोदावरी नदी, दूसरा कावेरी नदी, तीसरा ब्रह्मपुत्र नदी और चौथा साबरमती नदी। तो इन चारों को आपको दर्शाना है भारत के रेखा मानचित्र में। अथवा वाला कर सकते हैं, भारत के मानचित्र हमें निम्नलिखित जीवमंडल निश्चय को आपको दर्शाना है। पहला नंदा देवी, दूसरा पंचमंडी और तीसरा अमरकंटक और चौथा आपके नीलगिरी। उसके बाद में प्रश्न संख्या इक्कीस है, विश्व के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। पहला है लीबिया, दूसरा है ग्रीनलैंड, तीसरा है चिली और चौथा है आपके जापान। उसके बाद इसके अथवा में भी प्रश्न आपको दिया गया है, विश्व के मानचित्र में निम्नलिखित महासागरीय धाराओं को दर्शाइए। पहला है विषुवतीय प्रतिधारा, दूसरा ऑस्ट्रेलिया और तीसरा है ब्राजील धारा और चौथा है आपके अलास्का। उसके बाद में भाग ए यानी सेक्शन ए, और सेक्शन ए में प्रश्न संख्या बाईस है, मृदा निर्माण की प्रक्रिया एवं मृदा निर्माण के कारकों में अंतर बताते हुए मृदा निर्माण के दो महत्वपूर्ण कारकों की आपको व्याख्या करनी है। और अथवा में प्रश्न है आपके भूस्खलन का विस्तार से वर्णन कीजिए। और अथवा में प्रश्न है वृत्त संचलन के प्रकारों का वर्णन कीजिए। प्रश्न संख्या तेईस, प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की प्रमुख नदियों का वर्णन करें। अथवा में प्रश्न गंगा नदी तंत्र एवं इसकी सहायक नदियों का वर्णन करें। अथवा में प्रश्न सिंधु नदी तंत्र एवं इसकी सहायक नदियों का वर्णन कीजिए। तो ये पूरा पेपर आपको एग्जाम से पहले अच्छे से आपको तैयार करना है और साथ साथ में ये जो क्वेश्चंस मैंने आपको बताए कॉपी में नोट डाउन करें या आप साथ साथ में इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। पूरा पेपर आपको कंप्लीट अच्छे से आपको तैयार करना है और Half yearly exam 2021 में आप भूगोल के पेपर में पूरे में से पूरे नंबर लाना चाहते हैं तो पूरा पेपर आपको अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से आपको कंप्लीट तैयार करना है।